हलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका स्टेडी फॉर लाइफ यूटूब चैनल में आज हम मेंस का एक और टॉपिक सूर्दास का वादसले प्रेम डिसकस करेंगे तो आईए जानते हैं सूर्दास का दोनों प्रेम भूत महत्पून है वादसले भी और जो रादा कृष् नो रस थे हमारे हिंदी में वादसल रस का इस्थान सूर्दास जी के काब से ही मिला है भूमिका में हम लिखेंगे कि सूर्दास को वादसल का समराट कहा जाता है वो वादसल के समराट थे थोड़ा बहुत वादसल बालमी टैगर और कालिदास की कविताओं में भी फैलो की कविताओं में नजर आता है तुलसी दास की काब में भी राम चंद्र जी का जो बच्पन दिखाया है राम लश्मर्ड भरत सत्रुहन का उसमें वातसल का दर्सन होता है लेकिन जितना सूच में चित्रण सूर दास ने वातसल प्रेम का किया है उतना सूच में वातसल क कहीं और द्रश्टिगत नहीं होता है। सुकली जी ने कहा है, सूर्य वातसल और स्रिंगार दोनों छेत्रों के अप्रतिम समराठ है। वह मात रहर्दय का कौना कौना जहां काये हैं। वातसल को दो तरह से डिस्क्राइब करेंगे हम सैयोग वातसल और वियोग वातसल। सैयोग में कहां कहां वातसल दिखाई देता है और वियोग पच्छ में कहां कहां। देखिए पहले सैयोग में रूप सौंदर है। वो रूप का मरणन करते हैं, सौंदर का मरणन करते हैं, कृष्ण की बालपन के, तब उसमें वातसल दृष्टिगात होता है, जैसे वो लिखते हैं, कहालो वर्नो सुंदर ताई, खेलत कुणर कनक आंगन ने निरक छबी पाई, इसूरदास जी लिख रहे हैं, जब कृष्ण नंद के आंगन में खेल रहे हैं, उनकी बाल कीड़ा में दृष्टिगात होता है, जैसे किलकत कान घुटुरवन आबत, मनिमा कनक नंद के आंगन बिम्पकरवे धाबत, वो घुटुवन घुटुवन आरे हैं, मतलब हस रहे हैं, जो बच्चों की हुसी होती है, उससे किल ऊस रहे हैं और मंडी मय कनक नंद के अंगन नंद के अंगन में जो रतन्म जड़े हैं जो पत्तल लगे उस्में वो अपना ही परतिवे में देख कर उसे पकड़ने की चेश्टा कर रहे है जुसमत मन अविलास करें लाल गुटूरूवन रहेंगए कब धरनी पग बच्चा पेर पेर चलेगा, कदम कदम बढ़ाएगा, पहला कदम रखेगा, खड़ा होगा, तो उसमें एक अलगी ममता जागरित होती है, बाल हट को दिखाया है, बाल हट मैं जैसे मैया मैं तो चंदर खिलोना ले हूँ, जैहूं अवे लोट धरनी पर तेरी गोद ना आए ह मैया मैं तो चंदर खिलोना ले हूँ, इसमें बाल हट का दर्शन होता कि वो चांद को माँग रहे हैं, क्या मुझे यही खिलोना चाहिए, बाल लीला करते हैं क्रिश्ण, मैया मोरी, मैं नहीं माखन खायो, मातर आशंका, जो मा की आसंका बच्चे के प्रती होती, एक एक सूच में बढ़न किया है, एक बच्चे के प्रती, जो आम माताओं की इस्थिती होती है, वो बिल्कुल यह सोदा और क्रिश्ट में दिखाई देती है, मातर आशंका है, नहीं कि माताओं को एक आसंका होती है, कि हमारे बच्चे को नजर न लग जाए, कितनी भी पढ़ी ल लागे, कई मेरी ही नजर न लग जाए मेरे बच्चे को, बाल छोब, बच्चे का गुस्सा, मैया मोही दाओ बहुत खिजायो, शिकायत करने की लहजे में, हर जगए आपको वात्सल दिख जाएगा, क्रिश्ट के एक एक पक्च को बड़ी सूच में से वर्णन किया है, सू उसमें क्रिश्ट की वात्सल का व्योग पच्च दिखत होता है, जैसे कब वो है मुख बहुरों देखों, कब ऐसो सुख पईयों, मतलो कब क्रिश्ट का मुँ दुबारा देखने को मिलेगा, ऐसा सुख मैं कब पाऊंगी, गुस्से में यह सोधा कह रही हैं नंद जी से, जब नंद क्रिश्ट को मत्रा छोड़ कर वापस आते हैं, तो यह सोधा जी कहती हैं, नंद ब्रज ली जो ठोक बजाए, तुम जैसा ब्रज मुझे सौप के गएते, अपना ठोक बजाके देखलो, लेलो, देहु विदा मिल जाए मधुपूरी, अब हम सब को बिदा देदो हम सब मिलके मधुपूरी यानि की मत्रा जाएंगे जहां गोकुल के राय हैं क्रिश्ट न हैं गोकुल की जान जहां बसती हैं, हम सब भी वहीं जाएंगे। यसोदा ना रही सूर हो गई और सूर सूर ना रहे यसोदा हो गई बातसल का व्रणन करते समय सूर और यसोदा एक ही लगते हैं जब यसोदा बोलती हैं तो लगता है सूर बोल रहा है और जब सूर बोलते हैं लगता है कि वो स्वयम ये सोधा हो गए हैं दिवेदी जी भी कहते हैं हम बाल लीला से भी बढ़कर जो गुण सूर में पाते हैं वह है उनका मात्र हर्दय चित्रन सूकल जी सूर के स्रंगार के संबंद में जो यह कहते हैं कि उन्होंने गोपियों की इतनी भावदसाओं का वरणन किया है कि मनोविज्ञान में उनका नामकरण तक संभव नहीं है यह कतन सूर के वादसल वरणन के साथ भी हू बहू लागू होता है तो आसा है आपको यह वीडियो लावकारी से दोगा आपके रिवीजन की कड़ी में आप एक दो बार भी अगर इसको देखेंगे तो आसा है यह आपको सारे कोटेशन याद हो जाएंगे और सुनने से बहुत जल्दी याद होता है तो आप कोसिस करिएगा कि इसको रिवीजन के तोर पे दो एक बार देख लें आपके लिए सुब कामनाओं के साथ धन्यवाद आप हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद झाल